सुप्रभात बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक संस्कृत के पंचदश पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है मूर्ख मंडलम। तो चलिए पाठ को शुरू करते हैं और मूर्ख मंडली के बारे में जानते हैं। पंचदश पाठ मूर्ख मंडलम। प्रस्तुत पाठ में एक पक्षी राजा और उसके पूरे दरबारी गणों को मूर्ख मंडली बता रहा है। तो बच्चों, जो ये आपका पाठ है मूर्ख मंडलम, इसमें एक पक्षी की कहानी है जो कि राजा और उसके दरबारी गणों को मूर्खों की मंडली बता रहा है। तो जानते हैं कि ऐसा पक्षी क्यों कह रहा है। एकस्मिन वने एकः विशाला वृक्ष आसीत्। एक वन में एक विशाल पेड़ था। तस्मिन एक हिरण्यक नामना खगा प्रतिवसति स्म। उस पर एक हिरण्यक नाम का पक्षी रहता था। तस्य विष्ठायाम सुवर्णम उत्पन्नम भवति स्म। उसकी विष्ठा अर्थात उसके मल से सोना उत्पन्न होता था। एकदा एक एकदा एक व्याधा तत्र आगच्छत्। एक दिन एक शिकारी वहां आया। तद्गत एव सः खग विष्ठाम अकरोत्। उसी समय उस पक्षी ने अपनी विष्ठा की। तस्य विष्ठायाम सुवर्णम विलोक्य व्याधा चकित भूत्वा अविचार्यत यत्। उसकी सोने की विष्ठा को देखकर, सोने के मल को देखकर व्याध शिकारी बहुत ही चकित हो गया और उसने मन में विचार किया, अहो अरे मम चत्वारिंशत् वर्षाणि व्यतीतानि, मैंने चालीस वर्ष व्यतीत कर दिए, मेरे चालीस वर्ष व्यतीत हो गए इस जंगल में आते हुए। न कदाचिदपि पक्षी विष्ठायाम सुवर्णम दृष्टम, लेकिन मैंने कभी भी किसी पक्षी की विष्ठा से सोना उत्पन्न होते हुए नहीं देखा। इति विचिन्त्य व्याधा तस्मिन् वृक्षे जालम बध्नाति स्म। ऐसा विचार कर कर शिकारी ने वृक्ष पर जाल डाल दिया, वृक्ष को जाल से बांध दिया। असो मूर्खा खगा पुनः तस्मिन् वृक्षे उपविष्ट पाशे च बध। और वह मूर्ख पक्षी फिर से वृक्ष पर आकर, पेड़ पर आकर बैठा और जाल में बंध गया, जाल में फंस गया। व्याधा तम पक्षिम स्वगृहम आन्यत पंजरे च स्थाप्यत। व्याध शिकारी उस पक्षी को अपने घर ले आया और उसे पिंजरे में बंद कर दिया, पिंजरे में उसे रख दिया। अधुनापि तस्य विष्ठायां प्रतिदिनं सुवर्णम उत्पन्नं भवति स्म। और फिर उसके बाद से रोजाना उस पक्षी की विष्ठा से सोना उत्पन्न होता था। ठीक है, जब वो व्याध उस पक्षी को अपने घर ले आया, पिंजरे में बंद कर दिया, तो रोजाना ही जो उसका मल निकलता था उससे सोना उत्पन्न होता था। एकदा रात्रो व्याधा विचारयत।
एक रात्रि को जो शिकारी था उसने विचार किया, यदि इमं वृतांतम राजा ज्ञास्यति त्रहि मम वधम करिष्यति। अगर यह बात में, यह जो किस्सा है, ये जो वृतांत है, मैं राजा को पता चल जाता है, किसी भी तरीके से राजा को ये बात ज्ञात हो जाती है, तो ज़रूर वह मेरा वध कर देगा और ज़रूर वह मुझे मार देगा। अस्य पक्षिणा अहम किम करिष्यामि, तब मैं इस पक्षी का क्या करूँगा। अतः पक्षिणम स्वयं एव राज्ञे समर्पयामि, इसीलिए मैं इस पक्षी को स्वयं राजा को समर्पित कर देता हूँ, स्वयं जाकर राजा को इस पक्षी को दे देता हूँ। इति विचार्य अग्रस्मिन् दिने व्याधा पक्षिणम राज्ञे समर्पयति तस्य विशेषतां च वर्ण वर्ण्यति। क्या करा फिर अगले दिन इसी विचार से एक दिन शिकारी ने पक्षी को राजा को समर्पित कर दिया, राजा को दे दिया और उसकी विशेषता भी राजा को बता दी। ठीक है, राजा तम पक्षी दृष्ट्वा अतीव प्रसन्ना अभवत अवदत च अरे राजपुरुषा एनम पक्षिणम यत्नेन पंजरे रक्षता अस्मे अश्नपानादिकम यथेच प्रयच्छत। तो राजा ने पक्षी को जब देखा तो वो बहुत प्रसन्न हुआ और बोला, अरे राजपुरुषों, अरे सैनिकों, इस पक्षी को यत्न से यानी कि अच्छे से पिंजरे में रखो और इसके भोजन पानी की व्यवस्था करो। ठीक है, उसको अच्छी प्रकार से पिंजरे के अंदर बंद करके रखो, स्थापित करो उसे, उसकी रक्षा करो और उसके भोजन पानी की व्यवस्था करो। तदेव मंत्री तत्रागत्रे अकथयत यत्र राजन, तभी मंत्री वहाँ आया और राजा से बोला, किम कदाचित पक्षी विष्ठायाम सुवर्णम संभवति, क्या किसी पक्षी की विष्ठा से सोना उत्पन्न हो सकता है, ऐसा संभव है? ऐसा बोला मंत्री ने राजा से। मुच्यताम पंजरात एवं पक्षी इति, पंज पिंजरे से इस पक्षी को छोड़ दो। ठीक है, मंत्री ने कहा राजा से, क्या आपने ऐसा देखा है कि कभी कि किसी पक्षी की विष्ठा से सोना उत्पन्न होता हो? ऐसा संभव नहीं है, इस पक्षी को मुक्त कर दो, इस पक्षी को छोड़ दो। मुच्यताम पंजरात एवं पक्षी इति, इस पक्षी को छोड़ दो। मंत्री वचनात् विमुक्त असो पक्षी उन्नत द्वार तोड़ने समुपविश्य सुवर्णमयीं विष्ठाम अकरोत्। मंत्री के वचनों से मुक्त हुआ जो पक्षी, क्या किया उसने? उसने द्वार की ऊँची दीवार पर चढ़कर अपनी विष्ठा की, जो कि सोने में बदल गई, सोने की उसने विष्ठा की। एकम श्लोकम च अवदत, और एक श्लोक बोला। क्या श्लोक था वो? पूर्वम तावदहम मूर्ख सबसे पहले तो मैं मूर्ख हूँ, द्वितीय पाश बंधक, द्वितीय वह शिकारी मूर्ख है। ततो राजा च मंत्री च, उसके बाद राजा और उसका मंत्री भी मूर्ख है। सर्वेव मूर्ख मंडलम, सारी ही की सारी मूर्खों की सभा है। ऐसा पक्षी ने जब वो द्वार पर उड़कर बैठ गया और उसने अपनी विष्ठा कर दी तो सभी लोग उसे आश्चर्यचकित होकर देख रहे थे। तब उसने ये श्लोक बोला कि सबसे पहले तो पूर्वम तावदाम मूर्खम, सबसे पहले तो मैं ही मूर्ख हूँ कि मैं दोबारा से उस पेड़ पर बैठा और शिकारी के जाल में फंस गया। द्वितीय पाश बंधका, द्वितीय वो जो शिकारी है जिसने मुझे पकड़ा था वह मूर्ख है कि उसने मुझे राजा को लाकर दे दिया। ततो राजा चाहे मंत्री जय, उसके बाद राजा मूर्ख है जिसने उसकी बात नहीं मानी और बिना विचारे मुझे छोड़ दिया, और साथ ही साथ मंत्री ने भी यही किया, कोई विचार नहीं किया। इसीलिए सर्वे मूर्ख मंडलम, इसलिए सारी ही सभा मूर्खों की है, पूरी ही मूर्ख मंडली है। तो बच्चों, हमने ये पाठ पढ़ा मूर्ख मंडलम, आशा करती हूँ आपको अच्छे से समझ आया होगा। इस पाठ से हमने यही सीखा कि हमें बिना विचारे, बिना सोचे समझे किसी कार्य को नहीं करना चाहिए, जांच परख कर ही कोई कार्य करना चाहिए। अब हम पाठ के शब्दार्थ कर लेते हैं। शब्दार्थ, खग पक्षी, प्रतिवस्ती स्मा रहता था, विष्ठायाम बीट में, सुवर्णम सोना, व्याधा शिकारी, तदगत एव उसके जाते ही, विलोक्य देखकर, चत्वारिंशत चालीस व्यतीतानि बीत गए, दृष्टम देखा, विचिन्त्य सोचकर, बंधनाति बांधता है, असो वह उपविष्टि बैठ गया, पंजरे पिंजरे में, ज्ञास्यति जानेगा, समर्पयामि सौंपता हूँ, यथेच्छम इच्छानुसार, वर्णयति वर्णन करता है, विमुक्त छूटा हुआ, अतीव बहुत ही, मूर्ख मंडलम मूर्खों का समूह, मूर्खों की सभा। अब हम सभी बच्चे इस पाठ के शब्दार्थों को अच्छे से याद कर लेंगे। अब हम पाठ का अभ्यास कार्य कर लेते हैं। अभ्यास, पहला प्रश्न रहेगा लिखितम से। चलिए प्रश्न पढ़ते हैं और करने की कोशिश करते हैं। लिखितम उचितम उत्तरपदम व्रतम रज्यत, सही विकल्प वाले गोले को रंगिए। तो प्रश्न में चार विकल्प हैं, तीन विकल्प गलत हैं, एक विकल्प सही है। हमें सही वाले विकल्प को चुनना है और उसके गोले को रंगना है। तो चलिए प्रश्न पढ़ते हैं और करते हैं। खगस्य नाम रिक्त स्थान आसीत। तो क्या नाम था पक्षी का? हिरण्यका, मृदंग, नरण्य, नगण्य। तो ए हिरण्यक, पक्षी का नाम था हिरण्यक। तो ए विकल्प इसमें हमारा बिल्कुल सही है। खगस्य विष्ठायाम रिक्त स्थान उत्पन्नम अभवत, रजतम सुवर्णम लोहम मृदाम। तो क्या उत्पन्न होता था उसकी विष्ठा से? सुवर्णम। बी बी विकल्प इसमें हमारा बिल्कुल सही है। व्याधा तस्मिन वृक्षे रिक्त स्थान बंधनाति स्म बाणम अस्त्रम जालम दोरकम। तो वृक्ष को बांधा था उसने जाल से। सी जालम विकल्प हमारा बिल्कुल सही है।
व्याध तम खगम रिक्त स्थान समर्पयति स्म राज्ञे वणिकाय सुवर्णकाराय कृषकाय। तो व्याध ने वो जो पक्षी था वो किसको समर्पित किया था? राजा को। तो ए राज्ञे, ए राज्ञे विकल्प इसमें हमारा बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न पढ़ते हैं और करने की कोशिश करते हैं। अधो दतई पदई रिक्त स्थानानि पूर्यत। नीचे दिए गए शब्दों से रिक्त स्थान भरिए। तो प्रश्न में कुछ शब्द दिए गए जिनमें से चुनकर हमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। तो चलिए करते हैं। तस्य विष्ठायाम रिक्त स्थान उत्पन्नं भवति स्म। क्या होता था? सोना। तो लिखेंगे सुवर्णम। नेक्स्ट व्याधा तस्मिन् वृक्षे रिक्त स्थान बंधनाति स्म। तो किससे बांधा था उसने? जाल से। जालम। नेक्स्ट अस्य रिक्त स्थान अहम किम करिष्यामि। क्या? पक्षिणः। इस पक्षी का मैं क्या करूँगा, ऐसा कहा। पक्षिणः करेंगे। पूर्वम तावदः रिक्त स्थान आसीत। क्या जाएगा? मूर्ख। सबसे पहले उसने अपने आप को मूर्ख कहा। इस शिकारी को देखकर भी वह जाल में फंस गया। तो बच्चों, हमने इस पाठ का अभ्यास कार्य अच्छे प्रकार से पूर्ण कर लिया है। तो बच्चों, आज हमने आपकी पाठ्य पुस्तक संस्कृत के पंचदश पाठ का अध्ययन किया। हमने सीखा कि बिना सोचे विचारे कोई कार्य नहीं करना चाहिए। इसीलिए पक्षी ने अपने आप को मूर्ख कहा और साथ ही साथ राजा और उसके मंत्रियों और शिकारी को भी मूर्ख कहा। उन्हें सभी को मूर्खों की सभा बताया, मूर्ख मंडली बताया। आशा करती हूँ आपको पाठ अच्छे से समझ आया होगा। आप पाठ को फिर से उच्चारण के साथ पढ़ेंगे, शब्द अर्थ याद कर लेंगे, अभ्यास कार्य को पूर्ण कर लेंगे। मिलते हैं अगली कक्षा में नए पाठ के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए। धन्यवाद।